हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस टीवी के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse. तो कल मैंने एक वीडियो बनाया था इस टीवी के बारे में कि क्या मैं प्रॉब्लम फेस कर रहा हूं, बट आज मैं आपको बताना चाहूंगा कि Flipkart ने हमें एक्चुअली एक सेकेंड यूनिट भेजा है, जिसमें मतलब ये जो देख रहे हैं ये है सेकेंड यूनिट। जो मैं पहले वीडियो बनाया था that was the first unit. उसके बाद मैंने कुछ चीज किया, उसके बाद Flipkart ने एक नया टीवी भेजा एज अ रिप्लेसमेंट। तो आपको थोड़ा सा प्रोसेस के बारे में बताता हूँ क्या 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 किया मैंने ताकि ये रिप्लेसमेंट यूनिट मिला मुझे एंड इसमें वो प्रॉब्लम है कि नहीं। तो पहले तो ये वीडियो बनाने के पहले जो ये वीडियो बनाया था ये तो मैं यूजर ओपिनियन ले रहा था, बट पहले मैंने सोचा कि कंपनी को कांटेक्ट करता हूँ, ठीक है, कि कंपनी को क्या बोलना है कि ये क्या प्रॉब्लम है। तो उनको बोला था प्रॉब्लम क्या है और उनको पूछा था मैं कि is it a software problem कि मेरा जो यूनिट था उसमें कुछ डिफेक्ट है, ठीक है। तो उनका रिप्लाई क्लियर कट था कि आपका टीवी अभी भी ten day period replacement period में है, आप चाहे अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम लग रहा है देखते समय तो फिर आप रिप्लेस करवा लीजिए, ठीक है, Flipkart से। तो फिर अगर ऐसे बोलेंगे कंपनी तो फिर मैं सोचा ठीक है फिर मैं रिप्लेस ही करा लेता हूँ, क्योंकि मुझे मोस्टली लग रहा था कि यह सॉफ्टवेयर इश्यू ही था, क्योंकि नॉर्मल दूसरे कोई ऐप में हो नहीं रहा था। बहुत YouTube, Disney plus Hotstar, Sony Liv, Netflix सब कुछ चला के देख लिया, किसी में भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा था, बट खाली प्राइम चलाए तो वो ग्रीन पैच आना शुरू हो गया। क्या ग्रीन पैच अगर आप नहीं जानते हैं तो ये वाला वीडियो देखिए। अयो हमारा स्क्रीन सेवर स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये वाला वीडियो देखिए, आपको पूरा पता चल जाएगा क्या प्रॉब्लम था। तो फिर मैं मतलब मुझे तो लग रहा था कि ये सॉफ्टवेयर ही है, बट जब कंपनी का रिप्लाई आया मोटोरोला से तो उन लोगों ने कहीं भी मेंशन नहीं किया कि सॉफ्टवेयर इश्यू है, हम अपडेट से मतलब ठीक कर देंगे। तो फिर मैं सोचा ठीक है, फिर अगर कंपनी खुद ही बोल रही है कि रिप्लेस कर देंगे तो फिर ठीक है। मैं Flipkart को फिर मतलब कांटेक्ट किया कि ये प्रॉब्लम है, कंपनी ने बोला, मोटोरोला ने बोला कि कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप रिप्लेस करवा लीजिए। तो Flipkart ने भी कहा ठीक है। अभी ये सब बहुत कुछ डिटेल में हुआ दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं फुल प्रोसेस बताऊंगा, मतलब नॉट ओनली दिस टीवी, अगर आप कोई भी टीवी Flipkart से खरीदते हैं एंड कोई भी डिफेक्ट होता है तो फिर आप कैसे उसको रिप्लेस करवा सकते हैं, सेपरेट वीडियो बनाऊंगा ताकि थोड़ा लंबा प्रोसेस है, बट फाइनल कंक्लूजन की वो लोग एक्सेप्ट कर लिए रिप्लेसमेंट, ठीक है। रिप्लेसमेंट में थोड़ा सा बीच में झमेला हुआ, वो होने के बाद फाइनली ये रिप्लेसमेंट यूनिट मिला। तो पहला यूनिट उन्होंने ले लिया, ये रिप्लेसमेंट यूनिट दिया। रिप्लेसमेंट यूनिट देने के बाद मॉरल ऑफ द स्टोरी, क्या हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं? ठीक है, <laughs> नहीं दोस्तों, सॉल्व नहीं हुआ है। वो सेम प्राइम वीडियो का जो स्टार्ट कर, कुछ भी वीडियो स्टार्ट करता था मैं तो वो लाइन्स आता था, पैच ग्रीन सेम आ रहा है, सेम प्रॉब्लम है दोस्तों। तो एटलीस्ट जितना मैं दो यूनिट देख लिया यूज करके, दोनों यूनिट में सेम प्रॉब्लम है। अभी जब ये वीडियो बनाया हूँ इसमें अभी भी उतना मतलब यूजर्स का कमेंट नहीं आया है। कुछ लोगों ने बोला है कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, मतलब वेरी फ्यू, वेराज मेजॉरिटी ने बोला है कि उनको भी सेम प्रॉब्लम है। But still number of users उतना ज्यादा नहीं है। अभी भी कमेंट देखेंगे इस वीडियो में तो उतना ज्यादा नहीं है। तो अभी भी हम फाइनल कंक्लूजन पे नहीं आ पा रहे हैं कि again is it limited to few units कि सभी यूनिट में एक ही प्रॉब्लम है। तो अभी के लिए तो बाय डिफॉल्ट जो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं प्राइम वीडियो, मतलब इस पे प्री इंस्टॉल्ड ही आता है, वो प्राइम वीडियो आप चलाएंगे तो ग्रीन प्रॉब्लम आएगा, वो ग्रीन पैच का। अभी एक चीज देखना पड़ेगा कि अगर हम दूसरे कोई मतलब स्ट्रीमिंग डिवाइस लगा के चलाते हैं तो क्या वह सेम प्रॉब्लम आता है कि नहीं। मुझे तो मोस्ट प्रॉब्लली लगता है नहीं आएगा। ऑल्सो I am hoping कि कुछ अपडेट आ जाए कि वो प्राइम वीडियो ठीक हो जाए, तो देखते हैं। और, और एक चीज जो मैं देख रहा था कि स्मार्ट टीवीज में ना दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम्स होता ही रहता है। मैं थोड़ा सा रिसर्च कर रहा था कि क्या, क्यों, मतलब इज दिस समथिंग मतलब एकदम नया है कि आगे भी हुआ है। तो मैं बहुत जगह देखा, this is nothing new. Smart TVs में ऐसा होता ही है कि कभी ना कभी कुछ ऐप अपडेट नहीं आता है या कुछ अपडेट आके कुछ खराब हो जाता है, ठीक से नहीं चलता, फिर वेट करना पड़ता है। बहुत टीवीज में ऐसे होता है। मोस्टली एंड्रॉयड के साथ ये रिलेटेड है। अगर आप मतलब नोन ब्रांड्स का टीवी लेंगे तो वो मोस्टली एंड्रॉयड पर नहीं चलती है। जैसे हम देखें सैमसंग, एलजी, ये लोग सब अपना अपना ओएस पे चलता है, डिफरेंट डिफरेंट, उनमें इतना प्रॉब्लम नहीं आता है। वेराज एंड्रॉयड इज एंड्रॉयड, तो कोई भी टीवी बना, आप भी एक कंपनी स्टार्ट करके टीवी बनाना स्टार्ट कर सकते हैं, तो उसमें ज्यादा प्रॉब्लम आता है क्योंकि जो प्राइम है उनको पता ही नहीं है ये टीवी एग्जैक्टली क्या कॉन्फ़िगरेशन है, किसमें चलता है, What's the perfect setting to run on this TV, इसलिए प्रॉब्लम होता है। जैसे मैं प्राइम वीडियो की भी बात करूं, मेरा ये एनालिसिस है, हो सकता है मैं गलत भी हूं, तो जब भी मैं प्राइम वीडियो चलाता हूं ना, इधर लेफ्ट साइड में एच डी आर करके दिखाता है, ठीक है। और एक चीज, ज्यादातर ऐप्स इस टीवी को 4K के जैसा लेते हैं। अभी वो 4K प्राइम वीडियो ले रहा है कि नहीं मुझे पता नहीं, क्योंकि दिखाता नहीं है, बट वो एच डी आर दिखाता है ना दोस्तों, that is where I feel कुछ तो गड़बड़ हो रहा है वो एच डी आर ऑन होके। बट देखते हैं, um, जो पहला यूनिट था उसमें ऑलरेडी दो अपडेट आया था प्राइम का, ऐसा नहीं कि अपडेट आया ही नहीं, दो अपडेट्स आया था, मैंने खुद दो अपडेट्स किया था, बट कोई भी चेंज नहीं था, सेम एक, एक मतलब स्लाइट भी चेंज नहीं था। जितना बार आगे भी कभी-कभी प्रॉब्लम आ रहा था, सेम प्रॉब्लम आ रहा था। तो चलिए यही आपको बताना था कि मैंने खुद तो दो टीवी देख लिया, दोनों टीवी में सेम प्रॉब्लम है। मोस्टली आई फील कि सॉफ्टवेयर इशू ही होगा, बट देखते हैं। अभी भी ये वीडियो बहुत लोगों तक नहीं पहुंचा है, खाली आप देख सकते हैं अभी तक तो खाली 1.6 के व्यूज ही हुआ है। I am hoping that इससे बहुत ज्यादा लोगों ने खरीदा है ये टीवी, तो सभी तक तो पहुंचा नहीं है, तो हम बता नहीं सकते कंफर्मिंग कि अभी भी is it really a software issue कि कुछ यूनिट्स में ऐसा है और सभी दूसरे यूनिट्स में सब ठीक है। देखते हैं, अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो देख लीजिए, एक लाइक एंड एक कमेंट भी कर लीजिए ताकि सभी यूजर्स तक पहुंच सके, नहीं तो हमको पता नहीं चलेगा। देखते हैं। ऑल्सो मैंने एक्चुअली Flipkart पे रिव्यू पे भी ये सेम मेंशन कर दिया है कि प्राइम वीडियो ठीक से नहीं चल रहा है, देखते हैं क्या होता है उधर। तो और एक चीज, एक कमेंट आया था कि इस वीडियो पे कि भाई लैग है, ग्रीन स्क्रीन का प्रॉब्लम Flipkart रिव्यू पे है। तो दोस्तों वो जो रिव्यू है मैं खुद देखा, दैट इज कंप्लीटली फॉल्स। वो क्या लिखा है पूरा गलत है, ठीक है। इस टीवी में कोई भी लैग का प्रॉब्लम है ही नहीं। मैंने बहुत मतलब एक्सटेंसिवली यूज किया है, ये वो ऐप खोला, होम बटन, होम बटन दबाओ, फिर दूसरा ऐप खोला, there is no case of any lag, lag zero है। तो वो जो रिव्यू था वो कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है। उसमें पूरा स्क्रीन ग्रीन हो गया है और उसमें लिखा है कि लैग एंड स्टक, जो हो ही नहीं सकता अनलेस कुछ तो गड़बड़। अगर आप जैसे बोलता हूं कि कुछ गड़बड़ हो गया है ऐप इंस्टॉलेशन में, या कोई third app party app download कर, करते समय कुछ वायरस या कुछ हो गया है तो बता नहीं सकते, बट नॉर्मली ऑफिशियल ऐप्स आप यूज करेंगे एंड नॉर्मली मैं बहुत चेक किया ऐसा कुछ लैग है क्या, नहीं, कोई भी लैग नहीं है। वो ग्रीन स्क्रीन का ग्रीन स्टक प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, वो एक फ्लैश में आता है फिर चले जाता है। तो कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि वैसा है क्या? नहीं नहीं, there is no stuck, there is no green screen stuck problem. Flash होता है फिर चले जाता है। चलिए, आप अगर इंटरेस्टेड रहेंगे तो आपको एक जो Flipkart का रिटर्न प्रोसेस, रिप्लेसमेंट प्रोसेस है उसके बारे में भी वीडियो बना दूंगा, क्योंकि एटलीस्ट मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूं ताकि may not be this TV, अगर आप कोई भी टीवी कोई भी खरीद रहा है कुछ प्रॉब्लम आता है तो हेल्प हो सकता है। चलिए देखते हैं, आज के लिए इतना ही था, थोड़ा लंबा हो गया वीडियो, बट एनीवेज अभी के लिए my conclusion is that it's a software issue mostly, but देखते हैं ये वीडियो पे थोड़ा ज्यादा व्यूज आने देंगे, फिर हमको थोड़ा सा अगर ज्यादा यूजर्स कमेंट करेंगे फिर ही पता चलेगा ना। अभी मैं खुद से बोल रहा हूँ फिर कुछ और प्रॉब्लम रहेगा तो ठीक है। आज जो इनिशियल था एंड ये जो रिप्लेसमेंट था इससे तो पता चल गया एटलीस्ट दो यूनिट प्लस आप लोगों ने जो कमेंट किया इसमें प्रॉब्लम, हम लोग सबका तो प्रॉब्लम है अभी भी। चलिए फिर आज के लिए इतना ही था वीडियो। अगर थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव लगा, लंबा हो गया बट सोचा सब कुछ शेयर कर देता हूँ जो भी है। लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse. आज के लिए इतना ही था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.